मैं हूँ निश्या दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खास रेमेडी लेके आई हूँ जो आपकी चेहरे के अंचाहे बालों को खत्म करने के साथ आपके स्किन से पिंपल एकने जैसी प्रॉब्लम को भी दूर करेगी अगर हमारे बॉडी के किसी भी पार्ट में अं जो मैं आपको उपाई बताने जा रही हूँ यह हर स्किन टाइप के लिए है और यह बहुत ही नैचुरल है से कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तो चलिए दिखते हैं कैसे बनाना है अस्तमाल करना है इसके लिए क्लीन बाउल में आपको लेना है एक से दो चमच बेसन ब दूर करने में बहुत अच्छा होता है इसमें स्किन वाइटनिंग पोपर्टी होती है जो आपके अंचाहे बालों को दूर करने के साथ आपके स्किन को यह निखारेगा नेक्स्ट आइड कीजिए लगबबग एक चौथाई चमच हल्दी हल्दी में एंटी बैक्टेरियल जो किसी तरह के स्किन प्रॉब्लम को दूर कर देती है लास्ट में जो आपको एड करना है वो है रॉव मिल्क याने की कच्छा दूद कच्छा दूद हमारे स्किन को निखारने के लिए बहुत अच्छा होता है लेकिन अगर आपके पास यह नहीं है तो आप रोज वाटर क्लिक करना बिल्कुल ना भूले जैसे कि आप देख सकते हैं कि अच्छे से मिक्स हो चुका है अब मैं बताती हूं से किस तरह से इस्तिमाल करना है दोस्तों जिस बॉड़ी पार्ट का अन्वांडिड है आपको रिमूव करना है उस एरिया पे सबसे पहले आपको ऐलोवरा जेल जो है वो पूरी तरह से आपके स्किन के अंदर चली गई है और आपका स्किन जो है वो सॉफ्ट हो गया है पूरी तरह से दोस्तों एक बहुत सिंपल और एफेक्टिव ट्रिक है अगर आप इस पैक को लगाने से पहले अलोवरा जेल को आप अन्वांटेड हैर वाले इस तरह से अपलाई कर लेना है अच्छे से अपलाई करने के बाद आप इसे सूखने के लिए छोड़ दीजिए जब यह पूरी तरह से सूख जाया उसके बाद आप इसे रब करते हुए सर्कूरर मोशन में इस पैक को हटा लीजिए दोस्तों पहले इस्तमाल से आपको अं शेयर करना बिल्कुल भी ना बूले हैं